इंडियन ट्रेन के टोईलेट का दर्वाजा खोलते ही गटर में पड़े सामान का दर्वाजा करके मूट खराब हो जाता है लेकिन 12 गंटों के लंबे सफर के दोरान और काफी देर प्रेशर कंट्रोल करने के बाद मुझे ना चाते हुए अभी ट्रेन के टोईलेट की तरफ दोड़ना पड़ा वहां की भयांकर गर्मी, भयानक बजबू, भीन बिनाती मक्हियों, तूटे फलस और अंदर पड़ी बीडी सिग्रेट के बारे में सोच करी मुझे डर लग रहा था उपर से इतनी फास्ट चलती ट्रेन में डब्बे से पानी गिराना, पेपर सोप से माथा पच्ची करना, टोईलेट सीट पर बेलेंस बना कर बेठना और हैंडल को टाइट पकड़ कर खुद का माथा फूटने से बचाना, कोई पहाड तोड़ने से कम नहीं था लेकिन जैसे ही मैंने टोईलेट का दर्वाजा खोला, तो इतना चकाचक, लंबा चोड़ा और रंग बिरंगा टोईलेट देख, मुझे लगा कि कहीं मैं किसी फाइव स्टार होटेल में तो नहीं गुश कया वहाँ एक सही सलामत फोवारा, और अच्छा खासा फ्लश देखकर मेरी खुशी दुगनी हो गई, पूरा काम निप्टाने के बाद वहाँ टोईलेट के अंदर ही, एक चमकदार होस बेशिन, हाथ धोने के लिए हेंड होस का एक डबबा, और कतरा फैंकने के लिए एक डश